हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल BTEUP Study Point में। और फ्रेंड बात करने वाला है पॉलिटेक्निक के एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड जो आपकी क्लासेस चल रही थी pharmacy स्टूडेंट के लिए, जैसा कि मैंने बताया था group E1 और E2 ke liye क्लासेस जो चल रही हैं, जिसमें हम biology से रिलेटेड जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान के क्वेश्चनों को यहाँ पे आपको बता रहे हैं। तो आज का जो टॉपिक है आपका पादप आकारिकी, जो टॉपिक चल रहा है वो आपका है पादप आकारिकी। इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं, जो कि दोस्त एंट्रेंस एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी यहाँ पे pharmacy के स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, सभी लोग अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि इसी तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिल सके। और सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि वे सभी वीडियो को अपने फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें, ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट यहाँ पे जुड़ सके और क्लासेस को और भी बेहतर बनाया जा सके। तो दोस्त आज का जो आपका क्वेश्चन है यहाँ पे, आभासी फल का उदाहरण कौन सा है, इसका एग्जाम्पल बताना है यहाँ पे कि आभासी फल का एग्जाम्पल कौन सा है। तो ऑप्शन दोस्त ए आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है, सेब जो है ये आपका आभासी फल का उदाहरण है। ऑप्शन ए दोस्त इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। यहाँ पे बात करेंगे दोस्त, हम यहाँ पे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्त यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा फल अनिषेचक, क्या है दोस्त, अनिषेक फलनी है। इसमें आपको बताना है कि कौन सा फल अनिषेक फलनी है। ऑप्शन दोस्त इसमें आपको चार मिलते हैं, पहला है केला, दूसरा है सेब, तीसरा है शहतूत और चौथा है स्ट्रॉबेरी। तो इसमें आपको बोल क्या रहा था कि कौन सा फल अनिषेक फलनी है, तो वो आपका केला है। ऑप्शन ए बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अभी दोस्त आपका बेसिक क्वेश्चन चल रहा है। अभी दोस्त इसके और भी इससे रिलेटेड जो अच्छे टाइप के क्वेश्चन हैं जो कि एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, वे सभी दोस्त यहाँ पे कराएंगे एक एक क्वेश्चनों को। आज आपका पांचवा क्लास है और जितने भी यहाँ पे नए स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, अभी तक आपने हमारे पहले के क्लासेस, प्रीवियस क्लासेस को नहीं देखा तो नीचे दोस्त आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। एक दोस्त इसके लिए मैं आपको यहाँ पे एक प्लेलिस्ट प्रोवाइड कराऊंगा जिसमें हम पूरे biology का, जिसमें pharmacy स्टूडेंट के लिए E1 E2 group का यहाँ पे मटेरियल प्रोवाइड कराई जाएगी। ठीक है, तो जितने भी यहाँ पे नए स्टूडेंट हैं लिंक पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आपको प्लेलिस्ट खुलेगा, वहाँ से दोस्त आप एक एक वीडियो को अच्छी तरीके से देखिए। चार क्लासेस दोस्त मैंने पहले ही ले रखा है, आज आपका पांचवा क्लास है यहाँ पे, जिसमें हम यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बता रहे हैं जो कि पादप आकारिकी से रिलेटेड है। तो इसका दोस्त जो आपका करेक्ट आंसर था वो आपका ए है, केला, कि ये आपका अनिषेक फल के रूप में आता है। यहाँ पे दोस्त अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है दोस्त यहाँ पे, गूदेदार थैलेमस किसमें खाने योग्य होता है? तो कौन से फल में गूदेदार थैलेमस होता है? ऑप्शन दोस्त यहाँ पे चार मिलते हैं आपको। पहला है आपका आम, दूसरा है संतरा, तीसरा है टमाटर और चौथा है सेब। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका सेब है। डी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है, जिसमें आपको गूदेदार थैलेमस मिलते हैं। तो ऑप्शन दोस्त यहाँ पे डी आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। चलते हैं दोस्त हम यहाँ पे इसी तरह अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है दोस्त यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सत्य फल का उदाहरण है? तो इसमें सत्य फल का उदाहरण कौन सा है? आम, मैंगो इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा, सी इसका राइट आंसर है। चलते हैं दोस्त हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। जितने क्वेश्चन दोस्त और इसका पीडीएफ मैं आपको इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड करा रहा हूँ टेलीग्राम चैनल पे। जो भी अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए ताकि आपको इसका पीडीएफ भी वहाँ पे मिल सके। इसका करेक्ट आंसर था आपका आम, सी इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। बात करेंगे दोस्त अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, फलों का वह प्रकार जिसमें लीची को रखा जा सकता है वह कौन सा, ऐसा कौन सा पदार्थ है, प्रकार है जिसमें हम लीची को रखते हैं? तो उसका प्रकार क्या है यहाँ पे? नट। ऑप्शन सी दोस्त इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है, जिसमें लीची को रखा जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। बात करेंगे दोस्त हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्त यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा एक लक्षण पादप के तने का रूपांतरण का एक संकेत है? तो इसमें से आपका लक्षण बताना है कि कौन सा ऐसा लक्षण है जो कि पादप के तने के रूपांतरण का एक संकेत है। ऑप्शन ए है इसमें प्याज में शल्क का पाया जाना, और दूसरा है आपका आलू में आँख का पाया जाना, तीसरा है आपका मटर में प्रतान का पाया जाना, और चौथा है गाजर में रोम का पाया जाना। तो इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आपका बी है यहाँ पे, आलू के, आलू में आँख का पाया जाना। ठीक है, आलू में आँख, आँख का पाया जाना किसका लक्षण है? ये आपका पादप के तने का रूपांतरण का एक आपका संदेश है। इसका करेक्ट आंसर आपका बी होगा यहाँ पे। बात करेंगे दोस्त हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे, पाइनएप्पल किस प्रकार का फल है? इसमें बोला है दोस्त क्वेश्चन में कि अनानास आपका किस टाइप का फल है, तो ये आपका साइकोनस टाइप का फल है। किसका, कैसा दोस्त? साइकोनस टाइप का फल है। ऑप्शन सी इसका यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। चलते हैं दोस्त हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे है, घटपर्णी, जिसे हम पीचर प्लांट के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक घट के रूप में रूपांतरित होता है? तो इसमें से आपको बताना है कि पीचर प्लांट के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक घट के रूप में रूपांतरित होता है, जिसमें आपको चार ऑप्शन है, स्तंभ, पत्ता, अनुपर्ण और पर्णवंत। तो इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आपका बी होगा, पत्ता इसका राइट आंसर होगा, जो कि एक रूपांतरित होता है। ऑप्शन बी दोस्त इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। बात करेंगे दोस्त यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्त यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटाहारी पादप है? ठीक है, तो इसमें आपको बताना है कि कीटाहारी पादप कौन से हैं। पहला है आपका फैशन फ्लावर पादप, दूसरा है आपका घटपर्णी, तीसरा है आपका रात की रानी जिसे नाइट क्वीन के नाम से जाना जाता है, और चौथा है आपका फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट। तो इसका जो बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी हो जाएगा, घटपर्णी इसका आंसर हो जाएगा। चलते हैं दोस्त हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्त यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा कारक बीजों के प्रकीर्णन द्वारा पादपों के प्रवर्धन में योगदान नहीं करता है? तो इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आपका सी है, कवक इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है, जो कि प्रवर्धन में योगदान नहीं करता है। कवक आपका राइट आंसर होगा, सी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं दोस्त हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्त यहाँ पे, पियर नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? तो खान नाशपाती में आपने देखा होगा कि कौन सा पद जो उसका भाग है जो कि आप यहाँ पे खाया जाता है। तो ऑप्शन एक है यहाँ पे गुदेदार पुष्पासन, ऑप्शन बी है बीजाणु, ऑप्शन सी है दोनों, ऑप्शन डी है फली। तो इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आपका ए होगा, गुदेदार पुष्पासन जो है वही भाग को हम लोग क्या करते हैं, खाया जाता है। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता? ये आप सभी लोग कमेंट करके बताइए, क्या आपको पता है कि ऐसा कौन सा पौधा है जिसमें बीज नहीं होता लेकिन फल नहीं होता? ठीक है, ऑप्शन दोस्त यहाँ पे चार दिए हुए हैं, इसको मैं बता रहा हूँ। ऑप्शन इसका डी बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है, साइकस इसका आंसर होगा। उस पौधे, कौन सा पौधा है वो आपका साइकस है जिसमें बीज होता है लेकिन आपका फल जो है वो नहीं होता है। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। आप कमेंट करके हमें बताइए कि आपको पता था कि ऐसा कौन सा पौधा है जिसमें बीज तो होता है लेकिन वहाँ पे फल नहीं होता है। तो डी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। उस पौधे का नाम क्या है, साइकस है। डी इसका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, भ्रूण किसमें मिलता है? तो भ्रूण किसमें मिलता है दोस्त, वो आपका बीज में मिलता है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। चलते हैं दोस्त यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, अर्थात मेल करता हुआ नहीं है। तो इसमें से आपका जो ऑप्शन डी है यहाँ पे वो आपका मेल करता हुआ नहीं है, अर्थात यहाँ पे सुमेलित नहीं है। घटपर्णी और जलोद्भिद, क्या दोस्त, घटपर्णी और जलोद्भिद जो आपका राइट आंसर डी होगा यहाँ पे। चलते हैं दोस्त यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्त यहाँ पे, किस पादप में तना संचयन तथा चीरकालिका के कार्य करता है? तो इसमें दोस्त आपको बोल रहा है कि किस पादप में तना का संचयन तथा चीरकालिकता का कार्य करता है। तो इसका ऑप्शन जो है सी आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसका क्या है, हल्दी। हल्दी किसमें दोस्त, हल्दी में जो तना का संचयन और चीरकालिकता का कार्य करता है, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्त। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, बीजों को किस स्थिति में संरक्षित किया जा सकता है? तो बीजों को किस स्थिति में संरक्षित करते हैं, वो हम ठंड और शुष्क की स्थिति में बीजों को संरक्षित किया जा सकता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त, एंट्रेंस एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आप नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा कि बीजों को किस स्थिति में संरक्षित किया जा सकता है, वो आपका ठंड और शुष्क की स्थिति में बीजों को संरक्षित किया जा सकता है। चलते हैं दोस्त हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। लास्ट क्वेश्चन है, इसका आप सभी लोग कमेंट करके हमें बताइएगा कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। जितने भी स्टूडेंट यहाँ पे जुड़े हुए हैं, जितने भी pharmacy के स्टूडेंट हैं, group E1 E2, जितने ने क्लास डेली अटेंड कर रहे हैं, वे सभी लोग कमेंट करके यहाँ पे बताएं कि इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा। विश्व का सबसे लंबा पौधा कौन सा है? फिर मैं दोस्त इस क्वेश्चन का आंसर भी अभी बता दूंगा आपको, लेकिन आपको कमेंट करके हमें बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। वेरी इजी क्वेश्चन है दोस्त, आपको कमेंट करना है विश्व का सबसे लंबा पौधा कौन सा है, तो वो आपका यूकेलिप्टस है। वेरी सिंपल क्वेश्चन है दोस्त, वेरी इजी क्वेश्चन है। यूकेलिप्टस ए आपका बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो आशा करते हैं दोस्त आज की क्लासेस के लिए बस इतना ही। मिलते हैं दोस्त हम यहाँ पे नेक्स्ट क्लासेस में। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्त वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा, ताकि दोस्त अधिक से अधिक स्टूडेंट के पास क्लासेस के बारे में इंफॉर्मेशन हो सके, इन जानकारी पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।